हेलो डियर फ्यूचर ऑफिसर, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे एमसीक्यूज़ के थ्रू रिवीजन सेशन में। आज हमारा पॉलिटी का चौथा लेक्चर है, टॉपिक है हमारा डीपीएसपी डायरेक्टिव प्रिंसिपल। रिवीजन के लिए आप OnlyIAS की तरफ से उड़ान जो बुकलेट है पॉलिटी की उसको आप रेफ़र कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप डिटेल दिया हुआ है, आप किस तरीके से वेबसाइट से हिंदी और इंग्लिश दोनों में PDF डाउनलोड कर सकते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन देखिए, डीपीएसपी से रिलेटेड हमें कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, हमें बताना है कि कौन से स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। देखो हमेशा ध्यान रखना आप, क्वेश्चन में कई बार करेक्ट पूछता है, कई बार इनकरेक्ट पूछता है। तो पहला स्टेटमेंट दिया है कि डीपीएसपी जो है वो लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी को डायरेक्शन है। दूसरा स्टेटमेंट है कि डीपीएसपी को एनफोर्स करवाने के लिए हम कोर्ट में कोई पिटीशन फाइल कर सकते हैं। देखो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। पहला क्यों गलत है? डीपीएसपी लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव को डायरेक्शन है, बट जुडिशरी को कोई डायरेक्शन नहीं है। ठीक है, डीपीएसपी डायरेक्शन देता है लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव को, ना कि जुडिशरी को। पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा देखो, डीपीएसपी को एनफोर्स करवाने के लिए हम कोर्ट में अपील या कोई पिटीशन फाइल नहीं कर सकते। हाँ, फंडामेंटल राइट को अगर एनफोर्स करवाना हो तो हम फाइल कर सकते हैं। दोनों स्टेटमेंट हमारे गलत हो गए इस तरीके से। हमारा ऑप्शन नंबर सी सही होगा क्योंकि हमें इनकरेक्ट पूछा था। डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ दो देखते हैं। बोला है कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी फिलोसफी क्या है। ठीक है, तो बाबा भीमराव अंबेडकर जो थे उन्होंने बोला था कि अगर हम डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स को अगर इंक्लूड कर लें तो ये दोनों चीज़ें भारत का जो संविधान है उसकी फिलोसफी को रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स ये दोनों फिलोसफी हैं। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो गया। और यहाँ से आप डिटेल में एक्सप्लेनेशन देख लो। क्वेश्चन नंबर तीन देखो, दिया हुआ है कि डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स के बीच में हमेशा से ही टकराव रहा है, कॉन्फ्लिक्ट रहा हुआ है, और इस टकराव के सॉल्यूशन के लिए कई बार केसेस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में भी गए हैं। हमें तीन केसेस के नाम दिए हुए हैं, हमें बताना है कि इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। ठीक है, गोलकनाथ, चंपकरा चंपकम दोराई राजन और मिनर्वा मिल केस। देखो चंपकम दोराई राजन जो केस है वो 1951 के अंदर होता है। इसमें क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि जितने भी फंडामेंटल राइट्स हैं वो सभी के सभी राइट्स डीपीएसपी से सुपीरियर हैं। ठीक है, गोलकनाथ केस 1967 के अंदर होता है। गोलकनाथ केस में बोला जाता है कि हमारा जो पार्लियामेंट है वो फंडामेंटल राइट्स को एब्रिज नहीं कर सकता है, फंडामेंटल राइट्स को छीन नहीं सकता है।
मिनर्वा मिल केस में बोला गया था कि डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट ये दोनों एक गाड़ी के ही दो पहिए हैं, ऐसा नहीं है कि कोई छोटा पहिया है कोई बड़ा पहिया है। तो सबसे पहले टू आएगा, फिर आएगा वन, फिर थ्री, चंपकम दोराई राजन, फिर गोलकनाथ और फिर उसके बाद मिनर्वा मिल। स्टेटमेंट नंबर हमारा सॉरी हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो गया। डिटेल एक्सप्लेनेशन यहाँ से देखो आप। अच्छा, क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में अगेन डीपीएसपी से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट दिए हैं और हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। देखो पहला स्टेटमेंट क्या बोला है कि कोई ऐसा कानून हो जो कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल को वायलेट करता हो तो कोर्ट ऐसे कानून को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर सकता है। दूसरा इसमें बोला है कि डीपीएसपी जो है वो बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा नहीं है। देखो बेसिक स्ट्रक्चर आप लोगों को पता होगा कि कॉन्स्टिट्यूशन का क्या है। वैसे तो कहीं पे भी बेसिक स्ट्रक्चर की बात नहीं कही गई है, लेकिन अगर सिंपल भाषा में हम बोलें तो बेसिक स्ट्रक्चर में सारे फंडामेंटल इंग्रेडिएंट्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, ठीक है। देखो पहला स्टेटमेंट हम देखते हैं, अगर कोई ऐसा कानून बना दे जो कि डीपीएसपी को वायलेट करता है तो ऐसी कंडीशन में कोर्ट उस कानून को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर नहीं कर सकता है। हाँ, अगर कोई कानून ऐसा बना दे जो कि फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करता है, ऐसी कंडीशन में कोर्ट उस कानून को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर सकता है, असंवैधानिक डिक्लेयर कर सकता है, लेकिन डीपीएसपी के केस में ऐसा नहीं है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि सेकंड स्टेटमेंट, इसमें बोला है कि जो डीपीएसपी है वो बेसिक स्ट्रक्चर का एक हिस्सा नहीं है। देखो आर्टिकल 50 में क्या बात की गई है, separation of judiciary and executive बात की गई है, ठीक है। जैसे कि हम बात करते हैं जुडिशियल मजिस्ट्रेट जो होते हैं, डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, ठीक है, वो सारे जुडिशरी में आते हैं। और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो गया, एडीएम, एसडीएम, ये एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट है। तो डीपीएसपी के आर्टिकल 50 में भी बात की गई है कि सेपरेशन ऑफ पावर होना चाहिए। सिमिलरली बेसिक स्ट्रक्चर में भी इस बात की बात की गई है कि सेपरेशन ऑफ पावर होना चाहिए जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के बीच में। बाद में बेसिक स्ट्रक्चर में ये बोला गया है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सेक्युलर होना चाहिए, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन हमारा सेक्युलर है, या हमारे यहाँ पे आ, मतलब पूरा India का जो सिस्टम है, पॉलिटिकल सिस्टम है, वो सेक्युलर है, ठीक है। सिमिलरली ऐसी ही बातें डीपीएसपी में की गई है। तो हम बोल सकते हैं कि डीपीएसपी भी जो एक तरीके से बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है। हमारा पहला स्टेटमेंट गलत है, हमसे इनकरेक्ट पूछा है, तो हमारा स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट हो गया, ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही हो गया, ठीक है। यहाँ पे आप डिटेल देख सकते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में दिया हुआ है डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, वो हमें बताने हैं कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। देखो पहला स्टेटमेंट बोलता है कि डीपीएसपी को मैग्ना कार्टा के नाम से जानते हैं। अब ये आपको कॉमन सा नॉलेज होगा कि डीपीएसपी को मैग्ना कार्टा के नाम से नहीं जानते हैं, फंडामेंटल राइट को मैग्ना कार्टा के नाम से जानते हैं, ठीक है।
दूसरा बोला है स्टेटमेंट कि जितने भी फंडामेंटल राइट्स हैं वो हमेशा ही डीपीएसपी से सुपीरियर होंगे। मतलब अगर प्राइमेसी की बात की जाए तो फंडामेंटल राइट्स हमेशा डीपीएसपी के आगे होंगे, ये गलत चीज़ है। कुछ ऐसे डीपीएसपी हैं जो कि फंडामेंटल राइट्स से ऊपर हैं, जैसे कि इनकम का रीडिस्ट्रीब्यूशन करना, ये सारे। तो जब हम इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो उसमें हम आर्टिकल 14 नहीं ला सकते हैं कि भाई सबको बराबरी का अधिकार है, इस तरीके से, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट देखिए, तीसरे में बोला है कि डीपीएसपी सिर्फ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर तक ही लिमिटेड है, ये स्टेटमेंट भी गलत है। चौथा स्टेटमेंट बोला है कि डीपीएसपी नोवेल फीचर्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, ये बात बिल्कुल ठीक है। बाबा राव भीमराव अंबेडकर जी ने भी ये बात एक्सेप्ट की है कि डीपीएसपी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का नोवेल फीचर है, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हो डिटेल। अच्छा, अपना प्रज्ञान होने वाला है, जीएस का ऑल इंडिया मॉक टेस्ट होने वाला है, पहला टेस्ट है ये, चौदह मार्च को है। तो अभी से देखो अपने पास ना बारह दिन बचे हुए हैं तैयारी के लिए। इस प्रज्ञान टेस्ट की कोई फीस भी नहीं है, कम्प्लीटली निःशुल्क है, हिंदी में भी अवेलेबल रहेगा। आपको बस रजिस्टर करना है D P P dot only I S dot in पे जाके। आप कॉल भी कर सकते हो seven double zero seven nine three one nine one two. Test होने के बाद में आपको ऑल इंडिया रैंक मिलेगी और आप टेस्ट के बाद में अपना पेपर जो PDF फॉर्मेट में डाउनलोड भी कर सकते हैं ताकि आप रिवीजन कर सकें। तो बारह दिन बाद है, चौदह तारीख आप याद रख लेना, चौदह तारीख को पहला जीएस का प्रीलिम्स का मॉक है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। हमें पांच स्टेटमेंट दिए हैं क्वेश्चन के अंदर और हमें बताना है कि इनमें से कौन-कौन से जो हैं वो डीपीएसपी हैं, ठीक है। देखो पांचों स्टेटमेंट आपको पढ़ लेने हैं। अगर हम तीसरा स्टेटमेंट देखते हैं तो उसमें बोला है कंट्री की सिक्योरिटी के लिए ड्यूटी, मतलब जो बोला है कि कंट्री की सिक्योरिटी करना और देश में कभी ज़रूरत पड़े तो सेवा करना, ये दोनों चीज़ें जो हैं वो डीपीएसपी में नहीं आती हैं, ये भैया आती हैं फंडामेंटल राइट में। तीसरा स्टेटमेंट गलत, तो हमारा बी और सी ऑप्शन गलत, ठीक है। अब देखो पहला स्टेटमेंट क्या है कि प्रोटेक्शन करो Environment का, वाइल्ड लाइफ का, ये सही है, ये डीपीएसपी में आता है। दूसरा बोला है कि जो मिल्च एनिमल्स हैं, जो एनिमल जो दूध देते हैं, गाय हो भैंस हो, उनका स्लोटर नहीं करना है, उनका वध नहीं करना है, हत्या नहीं करनी है, ये भी डीपीएसपी में आता है, ठीक है। अब हमें ये पता है कि हमारा पहला और दूसरा तो हमारे ऑप्शन में आएगा ही आएगा, तो हमारा पहला और दूसरा किस में आ रहा है, ऑप्शन ए में आ रहा है। अच्छा, अब ये पांचवा स्टेटमेंट देखो कि कल्चर को प्रिजर्व करो, हेरिटेज को प्रिजर्व करो, हमारी धरोहर की रक्षा करो, संस्कृति की रक्षा करो, ये करो, ये सारे जो है ना वो हमारे फंडामेंटल राइट्स मूल कर्तव्य में आते हैं, ना कि डीपीएसपी में आते हैं, ठीक है। तो पहला, दूसरा, चौथा ये हमारे सही हो गए, यहाँ पे ये सब डीपीएसपी में आते हैं। आप डिटेल में यहाँ पे देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर सात देखो, क्वेश्चन नंबर सात में दिया है डीपीएसपी से अगेन रिलेटेड स्टेटमेंट दिए हैं, तीन स्टेटमेंट दिए हैं। पहला बोला है कि डीपीएसपी जो है वो एक वेलफेयर स्टेट बनाने की कोशिश करता है, कल्याणकारी स्टेट राज्य। दूसरा बोला है कि डीपीएसपी की मदद से हम पॉलिटिकल डेमोक्रेसी एस्टेब्लिश करते हैं। तीसरा बोला है कि पूरी दुनिया में सिर्फ भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ पे डीपीएसपी को कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा बनाया गया है। देखो अगर अपन तीसरे स्टेटमेंट की ओर जाएं, तीसरे स्टेटमेंट में जाएं तो हमने तो क्या किया है, डीपीएसपी खुद आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, ठीक है, आयरलैंड का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वहां से लिया है। तीसरा स्टेटमेंट गलत, तब सी और डी गलत हो गया। पहला स्टेटमेंट सही है, डीपीएसपी के थ्रू हम वेलफेयर स्टेट बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन सेकंड स्टेटमेंट गलत है भैया। भैया ये इसलिए गलत है कि डीपीएसपी की मदद से हम पॉलिटिकल डेमोक्रेसी नहीं एस्टेब्लिश करते हैं, सोशल और इकोनॉमिक डेमोक्रेसी एस्टेब्लिश करते हैं। पॉलिटिकल डेमोक्रेसी हम फंडामेंटल राइट्स के थ्रू एस्टेब्लिश करते हैं। पहला स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो गया। यहाँ पे आप डिटेल देख लो। क्वेश्चन नंबर आठ दिया हुआ है, हमें तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं कि 1970 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, छियासीवा संविधान का संशोधन और 44 संशोधन, ठीक है। अब हमें बताना है कि इनमें से कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट डीपीएसपी से रिलेटेड है। देखो नाइन्टी सेवन्थ अमेंडमेंट कब आता है, 2011 में आता है। उस समय क्या बात की गई थी नाइन्टी सेवन्थ वाले में कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज, सहकारी जो संस्थाएं हैं उनके बारे में बात की गई है। एट्टी सिक्स्थ में क्या बात की गई है, जीरो से छः साल तक के बच्चे उनको एजुकेशन दो, उनको उनके कुछ खाने पीने की न्यूट्रिशन की व्यवस्था करो, उसीलिए तो हमने आंगनवाड़ी वगैरह बनाई है, ठीक है। फोर्टी फोर्थ क्या है कि इनकम में इनइक्वलिटी जो है वो आय में जो असमानता है उसको कम करो, ये सारी चीज़ें करने की बात की गई है। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, 97, 86, 44 तीनों के तीनों डीपीएसपी से रिलेटेड है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, डिटेल में। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ में दिया है कि डीपीएसपी से रिलेटेड हमें कुछ स्टेटमेंट दिए, अब हमें बताना है कि कौन सा सही है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट दिया है कि डीपीएसपी जो है, सॉरी कॉन्स्टिट्यूशन हमारे डीपीएसपी को तीन कैटेगरीज में डिवाइड करता है, सोशलिस्ट, गांधीयन गांधीयन और लिबरल इंटेलेक्चुअल। ये स्टेटमेंट गलत है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कोई डिवीजन नहीं करता है, कोई क्लासिफिकेशन वर्गीकरण नहीं करता है, ये गलत है, ठीक है। ये तो हमने अपनी मर्जी से अपने हिसाब से किया हुआ है। स्टेटमेंट सी देखो, स्टेटमेंट सी में दिया हुआ है कि इंडिविजुअल वेलफेयर को प्रमोट करता है, ये गलत है। इंडिविजुअल वेलफेयर को प्रमोट नहीं करता है, डीपीएसपी हमेशा Society के वेलफेयर को प्रमोट करता है। फंडामेंटल राइट्स जो हैं हमारे वो करते हैं किसको प्रमोट, इंडिविजुअल वेलफेयर, व्यक्ति विशेष के कल्याण को, ठीक है।
स्टेटमेंट टी डी दिया है कि इनके इम्प्लीमेंटेशन के लिए कोई कानून बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक अपने आप ही एप्लीकेबल हो जाते हैं। ये स्टेटमेंट भी गलत है। देखो डीपीएसपी अपने आप लागू नहीं होते हैं, डीपीएसपी के लिए हमें कानून बनाना पड़ता है। जैसे कि हमारे डीपीएसपी में बात की गई है कि वाइल्ड लाइफ, वन्य जीव की प्रोटेक्शन करो, इसीलिए तो हमने वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट बनाया है, ठीक है। डाउरी के प्रोहिबिशन के लिए बनाया है, बच्चों की एजुकेशन के लिए राइट टू एजुकेशन बनाया है, इस तरीके से। अब स्टेटमेंट बी देखते हैं कि कोर्ट जो है अपने जुडिशियल पावर का यूज़ करके किसी कानून को आ, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड दे सकता है अगर वो कानून डीपीएसपी से रिलेटेड है, ठीक है। जैसे मान लो कि कोई कानून बनाया डीपीएसपी को इम्प्लीमेंट करने के लिए, अब उस लॉ को चैलेंज करने के लिए हम कोर्ट जाते हैं। कोर्ट ये देख सकता है कि भाई ये जो कानून बनाया है ये किसी डीपीएसपी को इम्प्लीमेंट करने के लिए बनाया है, तो कोर्ट वहाँ पे चेक करेगा कि भाई ठीक है डीपीएसपी को इम्प्लीमेंट करने के लिए बनाया है तो हम इसको कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस देखो, क्वेश्चन नंबर दस में दिया हुआ है कि हमें तीन स्टेटमेंट दिए हैं, अब इनमें से बताना है कि कौन से गांधीयन प्रिंसिपल है। मतलब डीपीएसपी में हम बात करते हैं ना, सोशलिस्ट, इंटेलेक्चुअल, लिबरल लिबरल और फिर गांधीयन, तो बताना है कि डीपीएसपी के कौन से ऐसे प्रिंसिपल है जो गांधीयन है, ठीक है। अब देखो तीसरे स्टेटमेंट पे जाते हैं कि भाई इंटरनेशनल पीस को एस्टेब्लिश करो, सिक्योरिटी करो, दूसरे देशों के साथ मैत्रीपूर्ण व्यवहार करो, ये तो ये जो है ना लिबरल इंटेलेक्चुअल में आता है, गांधी जी में नहीं आता है। गांधी जी तो गांव की बात करते हैं, शांति की बात करते हैं। तो पहला स्टेटमेंट सही है, जो विलेज पंचायत पंचायत है, गाँवों के अंदर जो पंचायत की व्यवस्था की बात की गई है वो गांधी जी के प्रिंसिपल पे ही बेस्ड है, ठीक है। क्योंकि गांधी जी तो बोलते हैं ना कि भारत की आत्मा गाँव में बसती है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा है स्टेटमेंट कि सभी लोगों के लिए लिविंग वेज इंश्योर करें, सभी लोगों के लिए कल्चरल और मतलब बाकी सोशल अपॉर्चुनिटीज़ हो, डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ हो। ये गांधीयन प्रिंसिपल में नहीं आता है, ये सोशल प्रिंसिपल में आता है कि सभी लोगों को एक लिविंग वेज मिले, ठीक है, इस तरीके से। तो हमारा सेकंड स्टेटमेंट भी गलत हो गया, तीसरा भी गलत हो गया, सिर्फ पहला स्टेटमेंट अपना जो है वो सही है। तो ऑप्शन ए हमारा सही हो गया, यहाँ पे आप डिटेल में देख सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा जो टारगेट जो प्रीलिम्स था इसका ये चौथा सेशन था। नेक्स्ट वीक में हमारा जो सेशन होने वाला है वो पांचवा सेशन होने वाला है, ठीक है, इसी सीरीज़ का, और ये नौ मार्च को होगा क्योंकि आज दो मार्च है। इसमें टॉपिक कौन से होंगे, fundamental duties, basic structure, amendment to the constitution. उसके लिए आप ओनली आईएएस की उड़ान बुकलेट जो है वो रेफर कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के टेस्ट में आपकी एमसीक्यूज़ के थ्रू हमारे रिवीजन सेशन में कैसी आपकी परफॉर्मेंस रही, कितने सही गलत हुए, स्किप किए, आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। ओनली आई।